तेज गुरु Sirshree द्वारा गुरु और शिष्य इनके तेज संबंधों पर प्रकाश। ग्यारहवा अध्याय, गुरु के प्रति शिष्य की शंकाएँ और गुरु कृपा। दूसरी शंका, गुरु सत्य का प्रचार क्यों करता है? प्यारे तेज सेवक, सब बढ़िया है। कुछ शिष्यों को यह शंका होती है कि हमारे गुरुजी सत्य के प्रचार में इतनी रुचि क्यों रखते हैं? जिन्हें आना है वे आए, जिन्हें नहीं आना है वे ना आए। शिष्य ये सोचता है कि जानबूझकर जोरदार तरीके से सत्य का फैलाव क्यों किया जाए, वो तो अपने आप बढ़ेगा। शिष्य का इस तरह से सोचना स्वाभाविक है। ये सोचना ही तो उसे अभी शिष्य बनाए हुए हैं। यदि असली बात Tejgyan जान गया होता तो ऐसी शंका आती ही नहीं। पहली बात समझने की यह है कि गुरु ईश्वर दो नहीं है। ईश्वर ही जब सत्य को विश्व में फैलाना चाहता है, हर प्यासे तक पहुंचाना चाहता है, तो वो उस शरीर द्वारा जिसे हम तेज गुरु कहते हैं, वो विश्व में फैलता है। शरीर को गुरु मानना मूर्खता है, अज्ञान है। जैसे तुम्हारे शरीर द्वारा सारे कार्य स्वचलित करवाए जाते हैं, उसी तरह गुरु के शरीर द्वारा सत्य का फैलाव जोर में होता है। तुम शरीर को गुरु मानते हो, यही तकलीफ है। जिस दिन गुरु को जान जाओगे, उस दिन सबको जान जाओगे। गुरु के शरीर में जो आनंद की अभिव्यक्ति हो रही है वो इतनी सहज है कि उस वजह से हर दिशा से लोग चलकर पहुँच जाते हैं। इसे एक उदाहरण से समझें। एक जंगल के किनारे एक झोपड़ा था। रात को जंगल के पास घना अंधेरा हो जाया करता था। झोपड़े का मालिक हर रोज एक दिया जलाकर बाहर रख दिया करता था। किसी दिन कोई यात्री यदि रास्ता भटक जाता था तो वो जलता हुआ दीपक देखकर झोपड़े तक पहुँच जाया करता। इस तरह वो रात में ही विश्राम करके सुबह अपनी मंजिल की ओर निकल जाया करता था। एक दिन एक व्यक्ति धुंध से भरी रात में उस झोपड़े में पहुँचा। हमेशा की तरह मालिक ने उसे पनाह दी। दो लोग उस झोपड़े में आराम से सो सकते थे, इसलिए दोनों लेट गए। अचानक एक और इंसान जलते हुए दिए को देखकर शरण लेने के लिए वहाँ पहुँचा। मालिक ने उसे भी अंदर आने दिया। पहले मेहमान को लेटे रहने दिया और वो खुद नए मेहमान के साथ बैठा रहा, क्योंकि तीनों के सोने की जगह उस झोपड़ी में नहीं थी। लेकिन उस दिन एक और इंसान वहाँ पर पहुँच गया।
जिसे आसरा देने के लिए मालिक ने पहले मेहमान को उठकर बैठ जाने के लिए कहा ताकि चार लोग झोपड़े में बैठ सकें। ऐसा हो जाने पर पहले मेहमान के मन में शंका उठी कि कहीं ये और नए आने वालों को जगह ना दे, जिससे उन्हें कहीं खड़े खड़े रात ना बितानी पड़े। और ये सोचकर उसने मालिक से कहा कि वो बाहर का दिया बुझा दे ताकि कोई और ना आ सके। तब मालिक ने क्या जवाब दिया होगा? वही जो गुरु अपने शिष्य को देता है। मालिक ने कहा कि मैंने तो दीपक इसलिए ही जलाकर रखा है ताकि लोग यहाँ आकर शरण ले सकें। मैंने अगर ऐसा नहीं किया होता तो क्या तुम यहाँ पहुँच पाते? तुम्हारा क्या होता? अब जबकि तुम सुरक्षित हो चुके हो तो तुम दूसरों का ना सोचकर अपनी सुविधा के बारे में ही सोच रहे हो। अपना उल्लू सीधा होते ही स्वार्थी बन रहे हो। जब तुम दीपक देखकर यहाँ पहुँचे तब तो ये नहीं कहा कि दीपक क्यों जला रखा है, अपने झोपड़े का प्रचार क्यों कर रहे हो। तब तो तुम खुश हुए कि अच्छा किया कि मैंने दीपक जलाकर रखा है। तब तो तुम कृतज्ञता मान रहे थे, लेकिन अब वही बात तुम्हें तकलीफ दे रही है। गुरु भी शिष्य को यही समझाता है कि तुम भी सत्य का प्रचार सुनकर अंतिम सत्संग में जुड़ जाओ और अब वही बात तुमको खल रही है। इस तरह स्वार्थी तो ना बनो, जगह भरपूर है, ऐसा भी नहीं है कि तुम्हें खड़ा होना पड़ेगा। फिर भी तुम ऐसी तुच्छ बातों में अमूल्य चीजों को खो रहे हो। ईश्वर ने इस पृथ्वी पर सभी चीजें भरपूर बनाई हैं। खाने को सब्जी, तरकारी, फल बनाए हैं। यदि कोई भी उन पर मालकियत ना जताए तो हर एक के लिए भरपूर खाने के लिए है, भरपूर पानी है, भरपूर पैसा है। लेकिन डर और लोभ की वजह से कि कहीं उन्हें आगे खाने को ना मिले तो क्या होगा, ऐसा सोचकर वे पैसे को, धन को, अन्न को, प्रेम को, आनंद को रोक कर रखते हैं। यदि हर इंसान मालिक बनना छोड़ दे तो सबके लिए भरपूर पैसा है। अपने विचारों का छोटापन, संकीर्णता दूर की जाए। थोड़े में खुश होने की जरूरत नहीं है। जब तुम कहते हो कि ये परिवार मेरा है तो तुम क्या बता रहे हो? तुम ये बता रहे हो कि बाकी परिवार मेरे नहीं है। सारी दुनिया तुम्हारा परिवार बन सकती है। अपने विचारों से सीमाओं को हटाओ। असीम बन सकते हो तो सीमाओं में क्यों जी रहे हो? असीम बनो और असीम सोचो, यही शुभेच्छा आपका SIRSHREE. कब तक मान्यताओं में रहोगे? कब तक मैं मैं कहोगे? कब तक शंकाओं में रहोगे?
तेज गुरु Sirshree.
इस विषय पर और विस्तार से मार्गदर्शन पाने के लिए आप इन पुस्तकों का लाभ ले सकते हैं। Many set out in the quest for enlightenment, but fall short of it due to the obstacles in the journey and a lack of right guidance. They wonder whether it's possible to attain enlightenment. The good news is, enlightenment is indeed possible in this very lifetime. Read Journey to Enlightenment. In a step-by-step manner, this book explains what enlightenment really is, why and how to prepare our body, mind for the experience of enlightenment, how to overcome the pitfalls in this journey. This book leads the seeker beyond mere glimpses to stabilize permanently in that sublime bliss of self-realization. Available on Amazon and Google Books. Visit our online store at www.gethappythoughts.org today. इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारे Happy Thoughts Tejgyan और SIRSHREE tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।